नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लाइब्रेरी साइंस के इस डिजिटल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आज भी हम रोज़ की भांति पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान से रिलेटेड बात करने वाले हैं। पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान के एक नए टॉपिक के माध्यम से आपसे रूबरू होने वाले हैं। और आज के इस सेशन में हमारा जो महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा दोस्तों, वो रहेगा OCLC, यानी कि हम OCLC से बिल्कुल ज़ीरो लेवल से, यानी कि छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बात यहाँ से शामिल करने वाले हैं आज के टॉपिक में। यानी कि एग्जाम में अगर आपको प्रश्न पूछा जाता है तो वो आपका प्रश्न जो है कहीं से भी गलत नहीं होगा या फिर वो आपका क्या इस टॉपिक से बाहर नहीं होगा। बिल्कुल जीरो लेवल से शुरुआत करने वाले हैं इस टॉपिक की और यह बिल्कुल अपर लेवल तक आपका ये टॉपिक रहेगा। तो शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की एक नए मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का हमारा मोटिवेशनल कोट है कि सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। आज का मोटिवेशनल कोट क्या है दोस्तों कि सक्सेस की एक खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। तो इसीलिए मैं लगातार आपसे यही कहता हूं दोस्तों कि निरंतर मेहनत करते रहिए, सक्सेस एक ना एक दिन आपको अवश्य मिलेगी। इसके साथ ही सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता, सफलता पाने के लिए आपको मेहनत करना जरूरी है, आपको मेहनत इसके लिए करनी ही होगी। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। और आज का हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों OCLC। OCLC से रिलेटेड हम बात करेंगे कि OCLC क्या है, OCLC को बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी रही थी, कब इसकी स्थापना की गई, कहां इसकी स्थापना की गई, किस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और अब तक के कौन-कौन से प्रश्न यहां से पूछे गए हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से इसकी शुरुआत करेंगे। तो आप देख रहे हैं जैसा कि OCLC के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले मैं यहां से बात शामिल करूंगा दोस्तों कि OCLC जो है ये एक लाइब्रेरी नेटवर्क है। OCLC क्या है दोस्तों, एक लाइब्रेरी नेटवर्क है। और इस लाइब्रेरी नेटवर्क की जो शुरुआत है वो कहां से मानी जाती है, कहां से इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी और कब की गई थी, बिल्कुल जीरो लेवल से यहां से देखेंगे इसको। तो सबसे पहले दोस्तों ये क्या है, एक लाइब्रेरी नेटवर्क है, लाइब्रेरी नेटवर्क है। OCLC क्या है आपका, एक लाइब्रेरी नेटवर्क है। और लाइब्रेरी नेटवर्क में भी दोस्तों अगर मैं बात करूं तो यह है दुनिया का सबसे बड़ा व सबसे पुराना लाइब्रेरी नेटवर्क है। यानी कि इससे पहले ऐसा कोई लाइब्रेरी नेटवर्क का निर्माण नहीं हुआ था या ऐसा कोई लाइब्रेरी नेटवर्क नहीं बना था। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यह दुनिया का क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा वह सबसे पुराना, सबसे पुराना, दुनिया का सबसे बड़ा व सबसे पुराना क्या है दोस्तों? ये पुस्तकालय नेटवर्क है, पुस्तकालय नेटवर्क है। ओके, इसके साथ ही हम बात करेंगे इस OCLC का पूरा नाम क्या है, यानी कि यहां से आपको दिया गया है शॉर्ट रूप में OCLC। तो दोस्तों OCLC का पूरा नाम है online computer library centre. OCLC का पूरा नाम क्या है दोस्तों? अगर वर्तमान में हम इसके किसी नाम से जानते हैं पर्टिकुलर, तो वो क्या है इसका? Online computer library centre, online computer library centre, online computer library centre के नाम से इसे जाना जाता है वर्तमान समय में। साथ ही हम बात करेंगे कि इस OCLC की स्थापना जो है वो कहाँ की गई थी। तो दोस्तों इसकी स्थापना अमेरिका के ओहियो राज्य में की गई थी। स्थापना की अगर मैं बात करूं यहाँ से स्थापना, तो इसकी स्थापना कहाँ की गई दोस्तों? तो इसकी स्थापना की गई थी अमेरिका के ओहियो राज्य में। अमेरिका के किस राज्य में? अमेरिका के ओहियो राज्य में, ओहियो, ओहियो स्टेट में इसकी स्थापना की गई थी। साथ ही हम बात करेंगे इसकी स्थापना क्यों की गई थी, क्या ऐसा रीजन रहा था, क्या ऐसा कारण रहा था कि इसकी स्थापना करनी पड़ी हमें। तो इसकी स्थापना क्यों गई थी दोस्तों? तो इसकी स्थापना इसलिए की गई थी कि पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान में, पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान के क्षेत्र में क्या किया जा सके, पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान के क्षेत्र में कंप्यूटरीकृत यानी कि कंप्यूटर सिस्टम जो है वो क्या कर सके, विकसित किया जा सके, कंप्यूटर प्रणाली विकसित करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। तो इसकी स्थापना का रीजन क्या था? पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान में, पुस्तकालय एवं पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान में, पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान में कंप्यूटरीकृत प्रणाली विकसित करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। कंप्यूटरीकृत प्रणाली विकसित करने के लिए किसकी स्थापना की गई भाई? इस OCLC की स्थापना की गई, जिससे क्या किया जा सके, जो सूचना सुविधा है उन सूचना सुविधाओं को बेहतर बनाया जा सके, उनको अच्छा किया बनाया जा सके, उनका डेवलपमेंट किया जा सके, इसके लिए इस OCLC की स्थापना की गई थी। आगे हम बात करेंगे दोस्तों, यहां से एक प्रश्न पूछा गया है आपका केवीएस 2018 में।
देखो मैंने यहाँ लिखा कि OCLC की जो स्थापना है वो अमेरिका के ओहियो राज्य में की गई, लेकिन प्रश्न में क्या पूछा गया था कि किस विश्वविद्यालय में इसकी स्थापना की गई थी। ये प्रश्न पूछा गया था केवीएस 2018 में कि इसकी स्थापना जो है वो किस राज्य में, सॉरी किस विश्वविद्यालय में की गई थी। तो इसकी स्थापना की गई थी ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में, यानी कि ओहियो विश्वविद्यालय में इसकी स्थापना की गई थी। किस विश्वविद्यालय में? तो ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी या ओहियो विश्वविद्यालय में इसकी स्थापना की गई थी। ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में इसकी स्थापना की गई थी। ये प्रश्न पूछा गया था कहां पर? तो ये पूछा गया था केवीएस 2018 में। ये प्रश्न ऐसा पूछा गया है कि OCLC की स्थापना किस विश्वविद्यालय में की गई थी। देखिए आगे बात करते हैं इसकी स्थापना से रिलेटेड, इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इसकी स्थापना कब की गई थी उसकी बात हम यहाँ से शामिल करेंगे। स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 5 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को। 5 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को इसकी स्थापना कर दी गई थी। 5 जुलाई 5 जुलाई 1967 में इसकी स्थापना जो है वो कर दी गई थी। और स्थापना कहाँ की गई थी ये मैं आपसे बता चुका हूँ, ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में, या हम कह सकते हैं ओहियो विश्वविद्यालय में। ओहियो विश्वविद्यालय में इसकी स्थापना की गई थी। ओके, यहां तक समझ में आया आप लोगों को। OCLC की बात कर रहे हैं, OCLC जिसका पूरा नाम वर्तमान समय में क्या नाम है, Ohio sorry online computer library centre. और OCLC क्या है आपका? OCLC आपका एक पुस्तकालय नेटवर्क है, एक लाइब्रेरी नेटवर्क है। साथ ही ये दुनिया का सबसे बड़ा व सबसे पुराना क्या है, पुस्तकालय नेटवर्क है। इसके साथ हमने बात की यहाँ से कि OCLC की स्थापना जो है वो कहाँ की गई थी, तो इसकी स्थापना अमेरिका के ओहियो राज्य में की गई थी। और ओहियो राज्य में भी अगर पर्टिकुलर हम बात करें तो इसकी स्थापना ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में यानी कि ओहियो विश्वविद्यालय में इसकी स्थापना की गई थी। साथ ही इसकी स्थापना क्यों की गई थी, क्या रीजन ऐसा रहा था, तो इसकी स्थापना पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान में कंप्यूटरीकृत प्रणाली को विकसित करने के लिए की गई थी, जिससे सूचना सेवाओं को क्या किया जा सके, बेहतर किया जा सके, उनको अच्छे ढंग से प्रदर्शित किया जा सके, उनका डेवलपमेंट किया जा सके, इसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। आगे हम बात कर रहे हैं इसकी स्थापना कब की गई थी, तो ये क्वेश्चन भी जो है कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि OCLC की स्थापना कब की गई थी। तो OCLC की स्थापना यहां से 5 जुलाई 1967 में इसका स्थापना जो है वो कर दी गई थी।
आगे हम बात करेंगे दोस्तों स्थापना के समय। देखो अभी वर्तमान समय में इसका नाम क्या है, तो वर्तमान समय में इसका नाम है ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर। लेकिन स्थापना के समय इसका नाम ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर ना होकर स्थापना के समय इसका नाम था दोस्तों ओहिया ओहियो कॉलेज लाइब्रेरी centre. ओहियो कॉलेज ओहियो कॉलेज लाइब्रेरी centre इसका क्या था, स्थापना के समय नाम था library centre. ओहियो कॉलेज library centre इसका क्या था भाई, स्थापना के समय नाम था। लेकिन इसे यह नाम किस वर्ष प्रदान किया गया था, ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर। तो यह भी आपको क्या यहां से ध्यान रखना है कि इसको ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर जो नाम है वो 1981 में प्रदान किया गया था। इनका इसका जो नामकरण है वो किस वर्ष चेंज किया गया था, तो ये चेंज किया था भाई आपका 1981 में। 1981 में इसका नाम क्या कर दिया गया दोस्तों, इसका नाम कर दिया गया ओहियो sorry online computer library centre. ये नाम जो है सन 1981 में इसे प्रदान किया गया था। यहां तक क्लियर है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों इसके मुख्यालय की, कि OCLC का मुख्यालय जो है वो कहाँ अवस्थित है, कहाँ इसकी स्थापना की गई है। ठीक है, इसके हेड ऑफिस की हम बात करेंगे। तो बढ़ते हैं आगे की ओर। तो इसके मुख्यालय की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो इसका मुख्यालय जो है वो डबलिन ओहियो में रखा गया है। मुख्यालय की अगर मैं बात करूं यहां से मुख्यालय, तो इसका मुख्यालय कहां स्थित है दोस्तों, तो इसका मुख्यालय डबलिन ओहियो में स्थित है। डबलिन ओहियो में इसका क्या है भाई, मुख्यालय है। डबलिन ओहियो में इसकी मुख्यालय की स्थापना की गई है, या फिर इसका हेड ऑफिस जो है वो कहाँ रखा गया है, ओहियो डबलिन में रखा गया है। इसके साथ ही हम बात करेंगे इसके संस्थापक की, कि इसके संस्थापक कौन है या इसकी स्थापना करने में महत्वपूर्ण भूमिका जो है वो किस व्यक्ति की रही है। तो इसके संस्थापक की हम बात करें यहाँ से, तो संस्थापक में एक नाम सामने आता है Fred Gridley Kilgore. Fred Gridley Kilgore या आपको मिलेगा फ्रेड जी किलगोर। तो फ्रेड जो ग्रिडली किलगोर है उसके द्वारा क्या की गई थी, इसकी स्थापना की गई थी, या फिर इसकी स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका जो रही थी वो फ्रेड ग्रिडली किलगोर की रही थी। तो फ्रेड ग्रिडली किलगोर, फ्रेड ग्रिडली किलगोर को क्या बना आ, क्या थे इसके संस्थापक थे, इसकी स्थापना करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। ओके, यही फ्रेड ग्रिडली किलगोर आगे जाकर इस OCLC के क्या बनते हैं भाई, इस OCLC के अध्यक्ष पद पर कार्यरत हो जाते हैं। यानी कि आगे जाकर इन्हें इसका क्या बना दिया जाता है, अध्यक्ष बना दिया जाता है। और अध्यक्ष की अगर मैं बात करूं यहां से, तो अब तक लगभग पांच व्यक्तियों को इसका क्या बनाया गया है, इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, इसका अध्यक्ष जो है वो बनाया गया है। पांच व्यक्ति कौन कौन से हैं उनकी बात हम यहां से शामिल करेंगे कि OCLC के पांच व्यक्ति, OCLC के कितने पांच व्यक्तियों को क्या बनाया गया है भाई, अभी तक पांच व्यक्तियों को इसका अध्यक्ष बनाया गया है, जिनकी बात भी हम यहाँ से शामिल करेंगे। और यह प्रश्न भी जो है एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो सबसे पहला व्यक्ति कौन था, तो सबसे पहला व्यक्ति इसका संस्थापक था Fred G Kilgour. Okay, Fred G Kilgour को इसका अध्यक्ष बनाया गया था OCLC का 1967 में, यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ को इसका क्या बना दिया गया था, इसे अध्यक्ष बना दिया गया था। और यह उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1980 तक इस पद पर बने रहे थे। तो सबसे पहला इसका व्यक्ति का नाम आता है यहाँ पर फ्रेड फ्रेड जी किलगोर या Fred Gridley Kilgour, Fred Gridley Kilgour. Fred Gridley Kilgour इसके क्या बनाए थे भाई, प्रथम अध्यक्ष थे। आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है कि इसका प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया था, तो प्रथम अध्यक्ष फ्रेड ग्रिडली जी किलगोर इसके क्या थे भाई, प्रथम अध्यक्ष थे, जिनको 1961 में इसका क्या बनाया दिया गया था, अध्यक्ष बनाया गया दिया गया था। और ये 1980 तक इस पद पर क्या थे, कार्यरत थे। ओके, यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1980 तक ये इस पद पर बने रहे थे। दूसरा नाम आता है दोस्तों रोलैंड सी डब्ल्यू का। अब देखिए रोलैंड सी डब्ल्यू कौन है, उनकी भी बात हम यहाँ से शामिल करेंगे। तो रोलैंड सी डब्ल्यू दूसरे इसके क्या है भाई, इसके अध्यक्ष बनते हैं, दूसरे व्यक्ति है जो इसके क्या बनते हैं, अध्यक्ष बनते हैं, रोलैंड सी डब्ल्यू। दूसरा व्यक्ति रोलैंड रोलैंड सी डब्ल्यू नामक जो व्यक्ति है, रोलैंड सी डब्ल्यू, इन रोलैंड सी डब्ल्यू को क्या बना दिया जाता है, इसका अध्यक्ष बना दिया जाता है। और ये इस पद पर कब तक कार्यरत रहते हैं, तो ये 1980 से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक, यानी कि 1980 से 1989 तक ये इस पद पर क्या रहते हैं, कार्यरत रहते हैं। यानी कि 1980 से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक ये क्या रहते हैं भाई, इस पद पर कार्यरत रहते हैं। तीसरे व्यक्ति की मैं यहां से बात करूंगा, तीसरा व्यक्ति इसका अध्यक्ष बना था, वो कौन था? तीसरा व्यक्ति था दोस्तों, तीसरे व्यक्ति का नाम है के के वैन स्मिथ। के वैन स्मिथ को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, जो कि इसका तीसरा अध्यक्ष था और ये 1989 में इसका अध्यक्ष बना था।
तो तीसरे व्यक्ति का नाम के Van Smith, के Van Smith, Van Smith. तीसरा व्यक्ति इसका अध्यक्ष बनने वाला तीसरा व्यक्ति कौन था? केवेन स्मिथ, जिसको इसका अध्यक्ष बनाया गया था उन्नीस सौ नवासी में। उन्नीस सौ नवासी से लेकर ये कब तक इस पद पर रहा था? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे तक ये इस पद पर बनाए रहे थे। ओके, बात करते हैं इसके चौथे अध्यक्ष की। चौथा नंबर का जो इसका अध्यक्ष था या फोर्थ नंबर का इसका जो अध्यक्ष था उसका नाम था जे जॉर्डन। चौथे नंबर के अध्यक्ष कौन था भाई? जे जॉर्डन था, जो कि सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसका अध्यक्ष बनता है और 2013 तक इस पद पर बना रहता है। ओके, तो चौथे व्यक्ति के नाम की अगर मैं बात करूं यहां से तो जे जॉर्डन का नाम यहां से सामने आता है, जे जॉर्डन, जे जॉर्डन। और जे जॉर्डन जो है वो कब से कब तक? तो ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2013 तक इस पद पर क्या रहते हैं भाई? कार्यरत रहते हैं। इसके बाद में इसका पांचवा और वर्तमान अध्यक्ष जो है वो उसका नाम है स्किप पिचर्ड। स्किप पिचर्ड जो है वो सन 2013 में इसके अध्यक्ष बनते हैं और वर्तमान में भी कौन है इसके अध्यक्ष? स्किप पिचर्ड है भाई। तो इसका पिचर्ड को इसका अध्यक्ष कब बनाया जाता है? सन 2013 में। तो पांचवें नंबर की मैं बात करूंगा यहाँ से, पांचवें नंबर के इसके अध्यक्ष है स्किप पिचर्ड, स्किप पिचर्ड। स्किप पिचर्ड को इसका अध्यक्ष सन 2013 में बनाया जाता है। 2013 से लेकर यह वर्तमान समय तक इस पद पर क्या है भाई? कार्यरत है। ओके, तो इस प्रकार इसके पांच अध्यक्ष अभी तक बनाए गए हैं। OCLC के पांच ऐसे व्यक्ति जो इसके अध्यक्ष पद पर कार्य कर रहे थे या फिर वर्तमान में कर रहे हैं, उनकी बात हम यहाँ से शामिल कर चुके हैं। इसका संस्थापक कौन था? फ्रेड जी किलगोर था या फ्रेड ग्रिडली किलगोर था। इसका प्रथम अध्यक्ष भी फ्रेड जी किलगोर या फिर फ्रेड ग्रिडली किलगोर को बनाया गया था, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1980 तक इस पद पर क्या थे भाई? कार्यरत थे। दूसरा इसका अध्यक्ष बना था रोलैंड सी डब्ल्यू, जो कि 1980 से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक इस पद पर कार्यरत थे। इसके तीसरे अध्यक्ष थे केवेन स्मिथ, जो कि उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक इस पद पर बने रहे थे। चौथे इसके अध्यक्ष थे जे वार्डन, जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2013 तक इस पद पर क्या थे भाई? कार्यरत थे। इसका पांचवा अध्यक्ष बनाया गया था स्किप पिचर्ड को, जो कि 2013 से लेकर वर्तमान समय में भी इस पद पर कार्य कर रहे हैं। तो ये हुई इनके अध्यक्षों की बात। आगे हम बात करते हैं, देखो महत्वपूर्ण बातें यहाँ से शामिल करेंगे OCLC के बारे में। दोस्तों ये जो जानकारी है ये ना तो आपको किसी यूट्यूब चैनल पे मिलेगी और ना ही किसी बुक में मिलेगी, पर्टिकुलर इस सीक्वेंस में ये जानकारी। ओके, तो बढ़ते हैं हम आगे की ओर और, और आगे हम बात करें दोस्तों, इसके सदस्य की अगर हम बात करें दोस्तों, इसकी सदस्यता की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उन्नीस सौ सड़सठ तक, उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1977 तक, यानी कि लगभग 10 साल तक OCLC का सदस्य जो है वो केवल और केवल ओहियो का, यानी कि अमेरिका का जो ओहियो राज्य है उस राज्य के शैक्षणिक संस्थान ही इसके सदस्य हो सकते थे। ऐसा प्रावधान OCLC में किया गया था। लेकिन सन 1978 में यह सेवा जो है वो अमेरिका के अन्य राज्यों तक के लिए भी क्या कर दी गई भाई, ओपन कर दी गई। और अमेरिका के जो अन्य राज्य है ओहियो के अलावा वो भी क्या बन सकते थे, उसके जो शिक्षण संस्थान है वो भी इसके सदस्य बन सकते थे। कब से? सन 1978 से। तो इसकी सदस्यता की हम बात करेंगे सबसे पहले, तो सबसे पहले मैं यहां नोट करूंगा कि सन उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1977 तक, उन्नीस सौ सड़सठ यानी कि 1967 से लेकर 1977 तक इसके सदस्यता की अगर हम बात करें सदस्यता की, तो इसका सदस्य कौन बन सकता था? केवल सदस्यता, तो सदस्य कौन बन सकता था? केवल और केवल ओहियो जो स्टेट है, ओहियो जो राज्य है, उस राज्य के जो शिक्षण संस्थान है केवल वो इसके सदस्य बन सकते थे। यानी कि हम कह सकते हैं कि इसकी सदस्यता जो है वो ओहियो के संस्थानों तक ही सीमित थी। सदस्यता कहां तक सीमित थी? ओहियो के संस्थानों तक ही क्या थी भाई, सीमित थी। ओहियो के संस्थानों तक इसकी सदस्यता जो है वो सीमित थी, संस्थानों तक सीमित थी। लेकिन सन 1978 में यह प्रावधान कर दिया गया कि अमेरिका के अन्य राज्य भी इसके क्या बन सकते हैं, इसके सदस्य बन सकते हैं, इसकी सदस्यता ले सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि इसकी सदस्यता या फिर यह सेवा जो है वो सन 1978 में अमेरिका के अन्य राज्यों के लिए भी शुरू कर दी गई। 1978 से यह सेवा यानी कि सदस्यता की मैं बात कर रहा हूं, यह सेवा अमेरिका के अन्य राज्यों के लिए, अमेरिका के अन्य राज्यों के लिए भी शुरू कर दी गई। अन्य राज्यों के लिए भी ये सर्विस जो है वो शुरू कर दी गई। यानी कि अमेरिका के जो अन्य राज्य है ओहियो को छोड़कर या ओहियो के अलावा वो भी क्या कर सकते हैं भाई, इसकी सदस्यता ले सकते हैं। ये बात हुई केवल यहाँ तक अमेरिका तक की। ओके, हम बात अभी अमेरिका तक ही कर रहे हैं, वर्ल्ड लेवल पर हम बात नहीं कर रहे हैं। दुनिया की जो बात आती है वो इसके बाद आती है, तो उसकी भी हम बात यहाँ से शामिल करेंगे। तो इसके बाद की अगर मैं बात करूं, यहाँ से बात आती है सन 2002 की।
सन 2002 में ओहियो, ये OCLC आपका है, ये OCLC क्या कहता है कि इसकी सदस्यता जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शुरू कर दी गई है। कौन कहता है ये बात? ये बात कहता है OCLC. ओके, तो OCLC के द्वारा सन 2002 में यह सेवा यह सेवा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शुरू कर दी गई। यह सेवा अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शुरू कर दी गई। यहां तक क्लियर है। उन्नीस सौ सड़सठ की देखो हम बात करें, इसका निर्माण होता है 1967 में और उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 1977 तक, यानी कि लगभग 10 वर्षों तक इसकी जो सर्विस है, इसकी जो सदस्यता की जो सेवा है, वो सदस्यता केवल और केवल ओहियो के संस्थानों तक ही सीमित थी। लेकिन सन 1978 में OCLC एक प्रावधान लाता है और उसके अकॉर्डिंग ये कहता है कि अब इसकी सदस्यता ओहियो या फिर ये कह सकते हैं ओहियो के अलावा जो अन्य अमेरिकी राज्य हैं वो भी इसकी सर्विस ले सकते हैं। इसके बाद में सन 2002 में फिर से एक प्रावधान करता है OCLC और कहता है कि यह सेवा अब क्या है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शुरू कर दी गई है। ओके, यानी कि इंटरनेशनल इंटरनेशनल लेवल की अगर हम बात करें, इंटरनेशनल लेवल पर इसके मेंबरशिप की अगर बात करें तो यह मेंबरशिप सन 2002 में शुरू की गई थी। आपको प्रश्न इस प्रकार पूछा जा सकता है कि OCLC के द्वारा मेंबरशिप की जो सर्विस है वो किस वर्ष शुरू की, इंटरनेशनल मेंबरशिप की सर्विस किस वर्ष शुरू की गई, यह आपको पूछा जा सकता है कि OCLC के द्वारा अन्य अमेरिकी राज्यों के लिए सदस्यता सेवा किस वर्ष प्रारंभ की गई, तो आपका सही आंसर होगा 1978 में। और इंटरनेशनल की अगर आप बात आती है यहाँ पर तो आपका जवाब होगा 2002 में। इसके साथ ही हम बात करें तो दोस्तों यह सर्विस जो है 2002 में क्या कर दी गई भाई, इंटरनेशनल लेवल पर शुरू कर दी गई। और इसी सर्विस के फलस्वरूप वर्तमान में OCLC के 123 देशों में सदस्यों की हम बात कर रहे हैं दोस्तों, तो वर्तमान में दुनिया के 123 देशों में, दुनिया के 123 देशों में, दुनिया के 123 देशों में, दुनिया के 123 देशों में लगभग 26,000 पुस्तकालय इसके क्या है भाई, सदस्य हैं। लगभग 123 देशों में लगभग लगभग छब्बीस हजार छब्बीस हजार पुस्तकालय इसके क्या है, सदस्य है। छब्बीस हजार पुस्तकालय इसके वर्तमान में जो है इसके सदस्य हैं, इसके मेंबर है। तो इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये कितना बड़ा लाइब्रेरी नेटवर्क है। ओके, साथ ही मैं आपको बता दूं OCLC जो है वो वन श्रेणी का नेटवर्क है। इसकी बात भी हम आगे शामिल करेंगे कि ये वन श्रेणी का नेटवर्क किस प्रकार है, उसके बारे में भी मैं आगे चर्चा करूंगा। इसके साथ ही दोस्तों मैं बात करूं यहां से OCLC के द्वारा विश्व की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सर्विस भी प्रोवाइड करवाई जाती है, या फिर इसका संचालन भी किसके द्वारा किया जा रहा है, आपके OCLC के द्वारा किया जा रहा है, जिसे वर्ल्ड कैट के नाम से जाना जाता है। यानी कि हम बात करें दुनिया की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सेवा, दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सेवा, सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सेवा, सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सेवा की मैं बात कर रहा हूं। दुनिया की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सेवा का जो संचालन है वो भी किसके द्वारा किया जा रहा है, आपके OCLC के द्वारा किया जा रहा है। इस दुनिया की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग सर्विस का जो नाम है दोस्तों वो है वर्ल्ड कैट। इसे वर्ल्ड कैट के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है इसको? तो इसको वर्ल्ड कैट के नाम से जाना जाता है। इसे वर्ल्ड कैट के नाम से जाना जाता है। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं आपको, ये जो वर्ल्ड कैट है, वर्ल्ड कैट में भी 107 देशों के लगभग 16,000 पुस्तकालयों का क्या है, संग्रह है, या फिर हम यूं कह सकते हैं कि दुनिया के 107 देशों के लगभग 26,000 जो लाइब्रेरीज है, उन लाइब्रेरीज का स्टोरेज जो है वो कहाँ अवस्थित है, आपके इस यूनियन कैटलॉग के अंतर्गत अवस्थित है, यानी कि इस वर्ल्ड कैट के अंतर्गत इसको समाहित किया गया है। तो आप इस बात से भी अंदाजा लगा सकते हो कि दुनिया में, दुनिया की जो सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग है उस वो कौन सी आपकी, तो वो आपकी वर्ल्ड कैट है। और वर्ल्ड कैट के दुनिया में 107 देशों में, दुनिया के 107 देशों में लगभग सोलह हजार, लगभग 16,000 पुस्तकालयों का क्या है भाई, पुस्तकालयों का संग्रह जो है ये अवस्थित रखता है या फिर अपने पास इनके पास इसका स्टोरेज अवेलेबल है। तो ये बात कर रहे थे हम इसके सदस्यों की बात कर रहे थे। दुनिया के 123 देशों में इसके कितने सदस्य हैं भाई? लगभग 26,000 इसके सदस्य वर्तमान समय में मौजूद है। साथ ही दुनिया की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग, देखो आपको प्रश्न यहाँ से पूछा गया भी है, नेट जो एग्जाम है उस यूजीसी नेट एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा गया है कि वर्ल्ड कैट किसका उत्पाद है या वर्ल्ड कैट किसकी सर्विस है। तो दोस्तों वर्ल्ड कैट जो है वो OCLC की सर्विस है। OCLC की क्या है, एक यूनियन कैटलॉग है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग है। और इस यूनियन कैटलॉग का निर्माण या इसका संचालन वर्तमान समय में किसके द्वारा किया जा रहा है? आपके OCLC के द्वारा किया जा रहा है। ओके, और इस वर्ल्ड कैट में वर्तमान समय में 107 दुनिया के 107 देशों के 16,000 लाइब्रेरीज का क्या है भाई स्टोरेज इसके अंतर्गत अवस्थित है। तो ये थी OCLC की बात। आगे इससे रिलेटेड और कौन-कौन सी बातें हैं वो भी हम यहाँ से क्या करेंगे भाई, शामिल करेंगे। साथ ही मैं बता दूं आपको कि ये वर्ल्ड कैट जो है दोस्तों, ये वर्ल्ड कैट दुनिया की तेरह भाषाओं में अवेलेबल है। कितनी भाषाओं में? दुनिया की तेरह भाषाओं में इस वर्ल्ड कैट को क्या किया गया है भाई, ट्रांसलेट किया गया है। यह आपको दुनिया की तेरह भाषाओं में मिल सकती है। कितनी भाषाओं में? तेरह भाषाओं में, दुनिया की तेरह भाषाओं में। साथ ही आपको पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड कैट की जो शुरुआत है वो कब या फिर किस वर्ष की गई थी। तो इसकी शुरुआत की गई थी 21 जनवरी 1998 को। इसकी शुरुआत कब की गई थी, इसकी स्थापना या फिर इसका डेवलपमेंट जो है वो किस वर्ष किया गया था, तो मैं यहाँ नोट कर देता हूँ। वर्ल्ड कैट की जो शुरुआत है वो किस वर्ष की गई थी, तो 21 जनवरी 21 जनवरी 1998 को इसकी शुरुआत जो है वो कर दी गई थी। शुरुआत करने का जो कार्य है या इसका प्रारंभ करने का जो कार्य है वो OCLC के द्वारा किया गया है और इससे रिलेटेड कई बार एग्जाम्स में प्रश्न पूछा गया है और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। साथ ही अगर आपको दोस्तों पूछ ली जाए, देखो ये जो वर्ल्ड कैट है, ये वर्ल्ड कैट क्या है, एक ऑनलाइन सर्विस है। ओके, ये वर्ल्ड कैट आपको ऑनलाइन माध्यम में क्लाउड सर्वर बेस पर आपको मिलेगी या फिर ये क्लाउड सर्वर बेस पर आधारित है। लेकिन आपको ये पूछ लिया जाए कि दुनिया की सबसे बड़ी मुद्रित यूनियन कैटलॉग कौन सी है, तो उसकी भी बात हम यहां से शामिल करेंगे कि दुनिया की सबसे बड़ी या फिर ये कह सकते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी मुद्रित यूनियन कैटलॉग कौन सी है। दुनिया की सबसे बड़ी या फिर विश्व की सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी मुद्रित यूनियन कैटलॉग, मुद्रित यूनियन कैटलॉग, मुद्रित यूनियन कैटलॉग, आपको ये पूछ लिया जाए कि दुनिया की सबसे बड़ी मुद्रित यूनियन कैटलॉग कौन सी है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? बहुत ही अच्छा प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिल रहा है। तो इसका नाम है दोस्तों नेशनल यूनियन कैटलॉग प्री 1956। क्या नाम है इसका? नेशनल यूनियन कैटलॉग प्री 1956। ये क्या है भाई? दुनिया की सबसे बड़ी मुद्रित, देखिए यहां से आप शब्दों पे गौर कीजिएगा, ये क्या है? दुनिया की सबसे बड़ी प्रिंटेड रूप में, प्रिंटेड स्वरूप में सबसे बड़ी यूनियन कैटलॉग है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है national union catalogue, national union catalogue, national union catalogue pre pre 1956 इसका क्या है भाई नाम है, जो कि 1956 में निर्मित की गई थी। साथ ही दोस्तों ये किसके द्वारा इसका इसको तैयार किया गया था, तो ये भी यहाँ से आपको पूछा जा सकता है। तो इसको तैयार करने का जो कार्य है वो एलओसी के द्वारा किया गया था। एलओसी के द्वारा इसको क्या किया गया था भाई? एलओसी के द्वारा इसको तैयार किया गया था। ओके, तो यह भी आपको यहां से क्या करना है भाई, ध्यान में रखना है। नेशनल यूनियन कैटलॉग प्री 1956 जो कि दुनिया की सबसे बड़ी मुद्रित स्वरूप में या प्रिंटेड स्वरूप में यूनियन कैटलॉग है। इसके साथ ही हम आगे बढ़ते हैं और आगे हम OCLC से रिलेटेड और बातें यहाँ से शामिल करेंगे कि और कौन-कौन सी बातें OCLC से रिलेटेड है, OCLC से संदर्भित हमारे लिए क्या है भाई, महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि OCLC के द्वारा दोस्तों सन उन्नीस सौ इकहत्तर में ऑनलाइन सर्विस प्रारंभ की गई थी। उन्नीस सौ इकहत्तर में क्या की गई थी भाई? उन्नीस सौ इकहत्तर में ऑनलाइन सर्विस प्रारंभ की गई थी। ऑनलाइन सर्विस, ये ऑनलाइन सर्विस किस वर्ष प्रारंभ की गई थी, इसका भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है कि OCLC के द्वारा किस वर्ष ऑनलाइन सेवा प्रारंभ की गई थी या फिर ऑनलाइन सर्विस देने का कार्य किया गया था। तो ये कार्य किया गया था दोस्तों सन उन्नीस सौ इकहत्तर में। और इस ऑनलाइन सर्विस के द्वारा एक प्रश्न और बनता है यहां से कि इस ऑनलाइन सर्विस के द्वारा ऑनलाइन कैटलॉगिंग करने वाला पहला पुस्तकालय कौन सा था या फिर पहला पुस्तकालय किस यूनिवर्सिटी में स्थित था, आपको यह भी यहां से पूछा जा सकता है। तो OCLC के द्वारा क्या किया गया भाई? OCLC के द्वारा सन उन्नीस सौ इकहत्तर में ऑनलाइन सर्विस प्रारंभ की गई और इस सर्विस के माध्यम से ऑनलाइन स्वरूप में कैटलॉगिंग करने वाला, ऑनलाइन कैटलॉगिंग करने वाला, ऑनलाइन कैटलॉगिंग करने वाला करने वाला पहला पुस्तकालय कौन सा था? पहला पुस्तकालय पहला पुस्तकालय कौन सा था या फिर किस यूनिवर्सिटी में वो स्थित था? तो दोस्तों दोनों का जवाब मैं एक ही लाइन में यहां से क्लियर करूंगा कि वो पहला पुस्तकालय कौन सा था दोस्तों। तो वो पहला पुस्तकालय था आपका एल्डन लाइब्रेरी। कौन सा पुस्तकालय था? एल्डन लाइब्रेरी, एल्डन लाइब्रेरी या एल्डन पुस्तकालय दुनिया का पहला पुस्तकालय था जिसने ऑनलाइन कैटलॉगिंग कार्य जो है प्रारंभ किया था। किसके माध्यम से? OCLC के माध्यम से। और कब किया था? सन उन्नीस सौ इकहत्तर में। ये पुस्तकालय आपको पूछ लिया जाए कि ये एल्डन लाइब्रेरी कहाँ स्थित है, तो ये ओहियो विश्वविद्यालय में या ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में स्थित है। ओहियो विश्वविद्यालय या फिर ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी का एल्डन लाइब्रेरी दुनिया का ऐसा पहला पुस्तकालय है जिसने ऑनलाइन कैटलॉगिंग का कार्य प्रारंभ किया था। किसके सहयोग से? OCLC के सहयोग से। तो वेरी इंपॉर्टेंट है। और OCLC ने अपनी ऑनलाइन सर्विसेज किस वर्ष प्रारंभ की थी? तो ये प्रारंभ की थी 1971 में। इसके साथ ही दोस्तों ये एल्डन जो लाइब्रेरी है, इस एल्डन लाइब्रेरी ने ऑनलाइन कैटलॉगिंग का कार्य किस वर्ष प्रारंभ किया था यह भी आपको पूछा जा सकता है, यानी कि उसकी एग्जिट डेट आपको पूछी जा सकती है। तो यह कार्य जो है दोस्तों उसके द्वारा यह कार्य किस वर्ष प्रारंभ किया गया था, तो यह कार्य उस इसके द्वारा यानी कि एल्डन लाइब्रेरी के द्वारा 26 अगस्त 1971 को प्रारंभ किया गया था। कब? 26 अगस्त 1971 को यह कार्य यानी कि ऑनलाइन कैटलॉगिंग करने का जो कार्य है वो प्रारंभ किया गया था। इसके साथ ही दोस्तों OCLC से जुड़ी और भी कई महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे OCLC के द्वारा वर्तमान में डीडीसी का प्रकाशन जो है किया जा रहा है या डीडीसी का संचालन किया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों आपका डीएसएसबी 2019, डीएसएसबी 2019 में यहां से एक प्रश्न पूछा गया था कि OCLC का स्वाम सॉरी डीडीसी का स्वामित्व है OCLC के पास कब से है? ऐसा प्रश्न है सन 2019 में डीएसएसबी लाइब्रेरियन एग्जाम में यह प्रश्न यहां से पूछा गया, तो इसकी भी बात हम यहां से शामिल करेंगे, इसकी भी बात यहां से ऐड करते हुए चलेंगे। तो OCLC के द्वारा दोस्तों वर्तमान में क्या किया जा रहा है? OCLC के द्वारा वर्तमान में डीडीसी का प्रकाशन किया जा रहा है, या फिर हम कह सकते हैं डीडीसी का संचालन या डीडीसी की देखभाल इसके द्वारा की जा रही है। साथ ही इस OCLC के पास डीडीसी का स्वामित्व है, स्वामित्व कब से है तो यह भी आपको प्रश्न पूछा गया है। तो इसका स्वामित्व है 1988 से। यह क्या है भाई, डीडीसी जो है वो इसके अंडर ही इसका डेवलपमेंट हो रहा है, या फिर इसकी जो भी गतिविधि है उन सब का कार्य कौन कर रही है, आपकी OCLC कर रही है। यह भी आपको यहां से ध्यान रखना है। आगे हम बात करें दोस्तों तो डीडीसी के, अगर डीडीसी से रिलेटेड मैं बात करूं यहां से लेटेस्ट प्रश्न की, तो डीडीसी से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि डीडीसी के वर्तमान में प्रधान संपादक कौन है, प्रधान संपादक कौन है। ये हालांकि डीडीसी डीडीसी से रिलेटेड प्रश्न है, लेकिन अगर डीडीसी हमारे सामने आ ही गई है तो हम इसकी भी चर्चा कर लेते हैं। तो इसका वर्तमान में इसका प्रधान संपादक है दोस्तों माइकल पेंजर। कौन है दोस्तों? माइकल पेंजर। माइकल पेंजर इसके क्या है भाई, वर्तमान में इसके प्रधान संपादक है। आगे देखिए दोस्तों, डीडीसी से रिलेटेड ही हम बात करेंगे, सॉरी OCLC से रिलेटेड बात करेंगे। OCLC के द्वारा दोस्तों इसके अभी कौन कौन से संस्करण प्रकाशित किए गए हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। इसका 21वां, 22वां और इसका 23वां जो संस्करण है इनका प्रकाशन किसके द्वारा किया गया है भाई, OCLC के द्वारा इसका प्रकाशन किया जा किया गया है। जिसमें से वर्तमान में जो 23वां संस्करण है इसका लेटेस्ट जो एडिशन है दोस्तों वो कौन सा है भाई, 23वां संस्करण है, जो कि क्या है इसका वर्तमान में अद्यतन संस्करण है। अद्यतन यानी कि अप टू डेट जो संस्करण है वो लेटेस्ट संस्करण कौन सा है, इसका 23वां संस्करण है, जो कि 2011 में प्रकाशित किया गया था और प्रकाशित करने का कार्य OCLC के द्वारा किया गया था। इसके अलावा दोस्तों OCLC के द्वारा सन उन्नीस सौ पचानवे में डबलिन कोर मेटाडाटा का निर्माण किया गया था। डबलिन कोर मेटाडाटा के बारे में भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं कि डबलिन कोर मेटाडाटा का निर्माण किसके द्वारा किया गया था, या फिर इससे रिलेटेड प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि इस डबलिन कोर मेटाडाटा के कितने तत्व होते हैं, कितने इसके एलिमेंट्स होते हैं। तो इसकी भी बात हम यहाँ से शामिल करेंगे कि 1995 में OCLC के द्वारा क्या किया गया था भाई, 1995 में Dublin core Dublin core metadata का निर्माण किया गया था। Dublin core Dublin core metadata का निर्माण किया गया किसके द्वारा, तो OCLC के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। साथ ही इस डबलिन कोर मेटाडाटा के अंदर 15 एलिमेंट्स या फिर इसके पंद्रह पंद्रह तत्व होते हैं, जिनकी बात हम शामिल करेंगे आपके यहाँ जिस समय हम डबलिन कोर मेटाडाटा से रिलेटेड बात करेंगे उस समय। इसके साथ ही दोस्तों OCLC जो है वो OCLC वर्तमान समय में एक वॉन श्रेणी का क्या है, लाइब्रेरी नेटवर्क है। किस टाइप का? वॉन श्रेणी का लाइब्रेरी नेटवर्क है। वॉन श्रेणी बोले तो wide area network, wide area network है, वाइड एरिया नेटवर्क है। साथ ही ये वाइड एरिया नेटवर्क क्या करता है दोस्तों, कई देशों के जो लाइब्रेरीज है, कई देशों के जो पुस्तकालय है, उन पुस्तकालयों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। इसलिए ये किस प्रकार का नेटवर्क है भाई, वाइड श्रेणी का नेटवर्क इसे कहा जाता है। वॉन श्रेणी का नेटवर्क या फिर वाइड एरिया नेटवर्क के नाम से इसे जाना जाता है। इसके साथ ही दोस्तों आगे आगे हम बात करेंगे कि OCLC के द्वारा कौन कौन से सर्विसेज या कौन कौन से उत्पाद या सेवाएं इसके द्वारा प्रदान की जाती है, उनके बारे में भी हम यहाँ से बिल्कुल जीरो लेवल से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम एक बार इसका रिवीजन यहाँ से कर लेते हैं कि कौन कौन से डाटा हमने यहाँ से कलेक्ट कर लिए हैं उनके बारे में। कोई ऐसा डाटा जो हमारे से छूट तो नहीं रहा है। तो सबसे पहले हमने बात की यहाँ से OCLC की। OCLC बोले तो ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर, जो कि इसका वर्तमान में क्या है भाई, इसका वर्तमान में पूरा नाम है। और ये नाम इसको सन उन्नीस सौ इक्यासी में दिया गया था। पहले इसका नाम ओहियो कॉलेज लाइब्रेरी सेंटर हुआ करता था। साथ ही OCLC के बारे में हमने बात की। OCLC क्या है दोस्तों? OCLC एक लाइब्रेरी नेटवर्क है जो दुनिया का सबसे बड़ा व सबसे पुराना क्या है, लाइब्रेरी नेटवर्क है। इसकी जो स्थापना है वो अमेरिका के ओहियो राज्य में की गई थी। और ओहियो राज्य में इसकी स्थापना किस वर्ष की गई, तो 5 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को इसकी स्थापना की गई थी।
ओहियो विश्वविद्यालय के अंतर्गत। साथ ही इसकी स्थापना क्यों की गई, इसका भी रीजन मैंने आपको बताया है कि पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान में कंप्यूटरीकृत प्रणाली को विकसित करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी, जिससे जो भी सूचना सर्विसेज, जो भी इंफॉर्मेशन सर्विसेज है, उनको क्या किया जा सके, उनको डेवलप किया जा सके। इसके साथ ही दोस्तों इसकी स्थापना ओहियो कॉलेज लाइब्रेरी सेंटर के नाम से की गई थी और ये नाम इसका चेंज कर दिया गया था 1981 में ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर जो इसका नया नाम दिया गया था। साथ ही हमने बात की इसके मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय बनाया गया था डबलिन ओहियो में। डबलिन ओहियो में इसका मुख्यालय बनाया गया और इसके संस्थापक यानी कि इसके फाउंडर की अगर हम बात करें यहाँ से, तो इसका फाउंडर था Fred Gridley Kilgore. Fred Gridley Kilgore नामक व्यक्ति इसका क्या था भाई, संस्थापक था, जो कि आगे जाकर क्या बनता है, इसका अध्यक्ष भी बनता है। लगभग पांच व्यक्ति इसके अध्यक्ष बने हैं जिनके बारे में बिल्कुल विस्तार से चर्चा कर चुका हूं। वर्तमान समय में इसके अध्यक्ष कौन है, इसका पिचर्ड और फर्स्ट नंबर के इसके अध्यक्ष है फ्रेड जी किलगोर। आगे मैं यहाँ से बात करूं तो आगे हमने बात की यहाँ से कि इसकी सदस्यता की अगर हम बात करें, मेंबरशिप की अगर बात करें, तो इसकी मेंबरशिप लगभग 10 वर्षों तक, इसकी स्थापना के 10 वर्षों तक इसकी मेंबरशिप केवल और केवल ओहियो के संस्थानों तक सीमित थी। 1978 में इसकी यह जो मेंबरशिप की जो सर्विस है वो अमेरिका के अन्य राज्यों को भी प्रदान की जाने लगी। इस सेवा में वह भी भाग लेने लगे। 2002 से यह सेवा जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शुरू की गई, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर कोई भी लाइब्रेरी या कोई भी देश का पुस्तकालय इसका सदस्य बन सकता है। वर्तमान में 123 देशों में लगभग 26,000 इसके क्या है पुस्तकालय इसके सदस्य हैं। दुनिया की सबसे बड़ी ऑनलाइन कैटलॉग सर्विस इसके द्वारा प्रदान की जाती है, जिसे वर्ल्ड कैट के नाम से जाना जाता है। ये वर्ल्ड कैट दुनिया की 13 भाषाओं में अवेलेबल है। और वर्ल्ड कैट में की अगर मैं बात करूँ तो दुनिया के 107 देशों में 16,000 लाइब्रेरीज का ये क्या रखता है भाई, स्टोरेज रखता है। साथ ही दुनिया की सबसे बड़ी मुद्रित यूनियन कैटलॉग की हमने बात की तो नेशनल यूनियन कैटलॉग प्री 1956 जो कि OCLC के द्वारा तैयार की गई थी। इसके अलावा OCLC के द्वारा 1971 में ऑनलाइन सर्विस शुरू की गई थी और इस सर्विस के माध्यम से ऑनलाइन कैटलॉगिंग करने वाला दुनिया का पहला पुस्तकालय एल्डन लाइब्रेरी था, जो कि ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी के अंतर्गत स्थापित था। और इसने यह सर्विस किस वर्ष प्रारंभ की तो 26 अगस्त 1971 में यह सर्विस इसके द्वारा प्रारंभ की गई थी। आगे हमने बात की OCLC जो है वो एक वाइड एरिया नेटवर्क है जो कि दुनिया के कई पुस्तकालयों को आपस में जोड़ने का, आपस में कनेक्ट करने का कार्य करता है। OCLC के द्वारा DDC का क्या किया जा रहा है, वर्तमान में संचालन किया जा रहा है। उसका स्वामित्व है 1988 से किसके पास है भाई, OCLC के पास है।
साथ ही दोस्तों हमने बात की यहाँ से इसके 21, 22 और 23 एडिशन जो थे उनका प्रकाशन या उनको पब्लिश करने का कार्य भी OCLC के द्वारा किया गया है। वर्तमान में इनको अप टू डेट करने का जो कार्य है वो भी किसके द्वारा किया जा रहा है, OCLC के द्वारा किया जा रहा है। वर्तमान में इसका लेटेस्ट एडिशन जो है वो 2011 में आया था, जो कि इसका क्या है भाई, वर्तमान में इसका लेटेस्ट एडिशन है या इसका वर्तमान एडिशन है। 1995 में क्या किया गया था, डबलिन कोर मेटाडाटा का निर्माण किया गया था, किसके द्वारा, OCLC के द्वारा, जिसमें लगभग 15 तत्व होते हैं। तो इस प्रकार हमने ये OCLC से जुड़ी हुई बातें शामिल की। आगे हम बात करते हैं OCLC के उत्पाद एवं सेवाएं या फिर OCLC की कौन-कौन सी सर्विसेज है उनके बारे में, या कौन-कौन से प्रोडक्ट OCLC प्रदान करती है उनके बारे में हम यहाँ से बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा OCLC के उत्पाद एवं सेवाएं। उत्पाद एवं सेवाओं की मैं बात करूंगा यहाँ से। इन उत्पाद व सेवाओं में दोस्तों ये जो जो भी सर्विसेज OCLC के द्वारा प्रदान की जाती है या फिर जो भी प्रोडक्ट OCLC के द्वारा लाइब्रेरी साइंस के क्षेत्र में बनाए जाते हैं उन सब की बात हम यहाँ से शामिल करने वाले हैं। सबसे पहला नाम मैं यहाँ से लिखूंगा वाइज का। सबसे पहला नाम वाइज। अब देखिए वाइज क्या है, आपको पूछा ही जा सकता है निम्न में से वाइज किसका उत्पाद है या फिर किसका प्रोडक्ट है, आपको ऐसा पूछा जा सकता है। वाइज का निर्माण किसके द्वारा किया गया है या फिर वाइज किसका उत्पाद है या किसका प्रोडक्ट है। तो आपको ध्यान रखना है वाइज जो है वो किसका उत्पाद है, आपका OCLC का उत्पाद है। ठीक है, OCLC का क्या है, ये एक इंटीग्रेटेड, मैंने ये क्या है, एक इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम सॉफ्टवेयर है, यानी कि हिंदी में कहे तो ये हो जाएगा, यह एक क्या है, एकीकृत, यह क्या है, एक एकीकृत एकीकृत पुस्तकालय प्रणाली सॉफ्टवेयर है, एकीकृत पुस्तकालय प्रणाली सॉफ्टवेयर है, पुस्तकालय प्रणाली सॉफ्टवेयर है।
देखो एग्जाम में जो है कोई बड़ी बातें यहाँ से नहीं पूछी जाती है, जो भी कंसेप्ट आपका दिया हुआ रहता है उसी कंसेप्ट को एग्जामिनर घुमा के आपसे प्रश्न पूछ लेता है। जैसा कि आपको पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सा उत्पाद OCLC का है, या फिर पूछा जा सकता है कौन सा उत्पाद OCLC का नहीं है। तो आपको अगर ध्यान नहीं होगा कि वाइज जो है वो OCLC का ये क्या है भाई, सॉफ्टवेयर है, तो आपका आंसर जो है गलत हो सकता है। इसी प्रकार वाइज के बारे में और यहाँ से बात शामिल करेंगे तो दोस्तों वाइज जो है, इस वाइज का कार्य क्या होता है? तो वाइज जो है दोस्तों ये पाठकों को डिजिटल माध्यम द्वारा पुस्तकालय से जोड़ने का कार्य करता है। क्या कार्य करता है भाई? पाठकों को डिजिटल माध्यम द्वारा, डिजिटल माध्यम द्वारा, पाठकों को डिजिटल माध्यम द्वारा पुस्तकालयों से जोड़ने का कार्य करता है। पुस्तकालयों से जोड़ने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? आपके वाइज सॉफ्टवेयर के द्वारा किया जाता है। पुस्तकालय से जोड़ने का कार्य इसके द्वारा किया जाता है। अगर मैं बात करूं दोस्तों वर्तमान समय में, तो वर्तमान समय में नीदरलैंड के लगभग पिचहत्तर प्रतिशत जो लाइब्रेरीज है वो लाइब्रेरीज इसी सॉफ्टवेयर का यूज कर रही है, या फिर उन लाइब्रेरीज में, उन पुस्तकालयों में इस सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है। इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से आपको यूजर आईडी और पासवर्ड दे दिया जाता है और उस पासवर्ड के द्वारा आप अपनी लाइब्रेरी को कहीं भी जाकर क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। किसी भी अन्य पुस्तकालय में आप क्या कर सकते हो, उसको एक्सेस कर सकते हो ऑनलाइन माध्यम में। तो यहाँ से आपको ये भी पूछा जा सकता है, तो मैं यहाँ नोट कर देता हूँ, नीदरलैंड के लगभग पिचहत्तर प्रतिशत, नीदरलैंड के लगभग लगभग पिचहत्तर प्रतिशत पुस्तकालय क्या कर रहे हैं वर्तमान में, पिचहत्तर प्रतिशत पुस्तकालयों में पुस्तकालयों में इस सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है। तो ये हो गया आपका वाइज सॉफ्टवेयर जो कि OCLC के द्वारा बनाया गया था और यह एक क्या है भाई, इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम सॉफ्टवेयर है, जो कि क्या करता है, पाठकों को डिजिटल लाइब्रेरी या डिजिटल माध्यम से पुस्तकालयों से जोड़ने का कार्य करता है। नीदरलैंड के लगभग पिचहत्तर प्रतिशत लाइब्रेरीज इस सॉफ्टवेयर का यूज वर्तमान समय में कर रही है। आगे मैं बात करूं यहां से तो दूसरी आपकी सर्विस आती है वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट सर्विस। दूसरी OCLC का उत्पाद कौन सा है भाई आपका, world share, world share management service.
management service, world share management service ये भी क्या है भाई, OCLC का उत्पाद है। इसके बारे में भी आपको पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट सर्विस क्या है, या फिर वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट सर्विस किसकी सेवा है, किसका उत्पाद है, किसकी सर्विस है। तो आपको यहां से बिल्कुल याद रखने की बात यह है कि वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट OCLC की सर्विस है या फिर ये OCLC का उत्पाद है। देखिए वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट के द्वारा किया क्या जाता है तो उसकी बात हम यहां से शामिल करेंगे। यह एक इलेक्ट्रॉनिक संसाधन प्रबंधन प्रणाली सॉफ्टवेयर है। वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट क्या है दोस्तों आपका, तो वर्ल्ड शेयर मैनेजमेंट आपका इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक संसाधन प्रणाली संसाधन इलेक्ट्रॉनिक संसाधन प्रबंधन प्रणाली सॉफ्टवेयर है, प्रबंधन प्रणाली सॉफ्टवेयर है, प्रबंधन प्रणाली सॉफ्टवेयर है। क्लियर है यहां तक कि ये क्या है भाई, एक इलेक्ट्रॉनिक संसाधन प्रबंधन प्रणाली सॉफ्टवेयर है, जिसके माध्यम से जिसके माध्यम से क्या किया जा सकता है दोस्तों, जिसके माध्यम से जिसके माध्यम से पुस्तकालयों के इलेक्ट्रॉनिक सूचना संसाधनों तक, जिसके माध्यम से पुस्तकालयों के इलेक्ट्रॉनिक सूचना संसाधनों तक पहुंच स्थापित की जा सकती है। ओके, तो यहां से नॉर्मल सी बात आपको याद रखनी है कि एक इलेक्ट्रॉनिक्स प्रबंधन प्रणाली सॉफ्टवेयर है और इसके माध्यम से क्या किया जा सकता है भाई, इसके माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक सूचना संसाधनों तक पहुंच स्थापित की जा सकती है। किस माध्यम में, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में। ओके, इसके साथ ही दोस्तों अगर हम आगे बात करें तो इसका नेक्स्ट उत्पाद आता है आपका ई जेप्रोक्सी। नेक्स्ट उत्पाद आता है कौन सा भाई, ई जेप्रोक्सी। देखिए ई जेप्रोक्सी का नाम आपने सुना होगा, ई जेप्रोक्सी। अब देखिए ई जेप्रोक्सी क्या है, तो दोस्तों ई जेप्रोक्सी क्या है, ये भी एक क्या है भाई, सॉफ्टवेयर है। ये भी क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। और इस सॉफ्टवेयर का निर्माण जो है दोस्तों, वो निर्माण तो किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा किया गया था। ये क्वेश्चन पूछा गया है यूजीसी नेट में। ओके, यूजीसी नेट में शायद मेरे ख्याल से ये अप्रोक्सीमेटली 2020 के आसपास ये प्रश्न पूछा गया है। तो ई उसमें पूछा यह गया था कि ई जेप्रोक्सी किसका उत्पाद है, ओके। ई जेप्रोक्सी जो है वो किसका उत्पाद है, तो आपका सही जवाब क्या होगा भाई? आपका सही जवाब होगा कि ई जेप्रोक्सी जो है वो OCLC का उत्पाद है। अब OCLC का उत्पाद है, ठीक है यहाँ तक, तो हमें इसकी थोड़ी सी डीपली जानकारी होनी चाहिए कि इस जेप्रोक्सी का जो निर्माण कार्य है दोस्तों वो किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा किया गया था। अन्य व्यक्ति कौन था? उसका नाम था क्रिस जगर। किसके द्वारा इसका निर्माण किया गया था? तो क्रिस जगर नामक व्यक्ति के द्वारा इसका निर्माण किया गया था, क्रिस जगर के द्वारा। अब देखते हैं कि क्रिस जगर जो है वो इसका निर्माण किस वर्ष करता है। तो क्रिस जगर इसको बनाने का या इसको लिखने का जो कार्य है वो सन उन्नीस सौ निन्यानवे में कर लेता है। लेकिन 2008 में क्या होता है, 2008 में OCLC है ना, वो OCLC इसको अधिग्रहित कर लेता है। 2008 में OCLC इसको अधिग्रहित कर लेता है किससे? क्रिस जगर से, और ये वर्तमान समय में OCLC के लिए कार्य कर रहा है। तो ये वर्तमान में किसका उत्पाद है? OCLC का उत्पाद है ई जेप्रोक्सी, जो कि क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। इसके बाद में एक नेक्स्ट हम सर्विस की बात करेंगे। नेक्स्ट सर्विस का नाम है वेब जंक्शन। वेब जंक्शन, देखिए वेब जंक्शन जो है, वेब जंक्शन का कार्य क्या है, सबसे पहले तो हम ये देखते हैं। तो ये पुस्तकालय को प्रशिक्षण सेवा प्रदान करता है। ये भी क्या आपका एक सॉफ्टवेयर है जो क्या करता है, पुस्तकालयों को पुस्तकालयों को प्रशिक्षण देने का कार्य करता है, प्रशिक्षण सेवा प्रदान करता है। ओके, वेब जंक्शन क्या है आपका एक सर्विस है किसकी, OCLC की, जो क्या कार्य करती है, जो भी लाइब्रेरीज है उन लाइब्रेरीज में ये ट्रेनिंग देने का कार्य सॉफ्टवेयर के द्वारा किया जाता है। और ये किसके द्वारा निर्मित है भाई, OCLC के द्वारा निर्मित है। देखो अगर वेब जंक्शन की हम बात करें, आपको पूछ लिया जाए कि वेब जंक्शन का जो निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया था, तो उसकी भी बात हम शामिल करेंगे यहाँ से। देखो वेब जंक्शन जैसे वेब जंक्शन है वो वेब जंक्शन 2003 में 2003 में बिल एंड मेलिंडा, 2003 में बिल एंड Melinda Gates Melinda Gates foundation के द्वारा निर्मित किया गया था। Bill and Melinda Gates foundation के द्वारा निर्मित किया गया था किस वर्ष? सन 2003 में। और वर्तमान में ये किसके लिए कार्य कर रहा है? तो ये वर्तमान में OCLC के लिए कार्य करता है। इसके अलावा दोस्तों इसका नेक्स्ट उत्पाद की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट उत्पाद का नाम है कंटेंट डीएम। कंटेंट डीएम, इसी प्रकार आपको नाम लिखा हुआ मिलेगा कंटेंट डीएम। अब देखिए कंटेंट डीएम क्या है, तो कंटेंट डीएम के द्वारा ये भी एक सर्विस है OCLC के द्वारा, और इस कंटेंट डीएम के द्वारा आप अपनी निजी लाइब्रेरी बना सकते हो क्लाउड सर्वर के द्वारा। आप OCLC से क्लाउड सर्वर लेकर क्या कर सकते हो, अपने खुद की वेबसाइट पर आप अपनी खुद की क्या बना सकते हो, लाइब्रेरी बना सकते हो। ये कार्य करता है क्या भाई, भाई आपका जो भी संग्रह है उस संग्रह को यह स्थान प्रदान करने का कार्य करता है, या फिर उस संग्रह को बनाने और प्रदर्शित करने का कार्य इसके द्वारा किया जाता है। किसी भी डिजिटल लाइब्रेरी को अगर आपको तैयार करना है तो आप कंटेंट डीएम के माध्यम से उस डिजिटल लाइब्रेरी को तैयार कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों इसकी और कौन-कौन सी सर्विसेज है उनके बारे में हम बात करेंगे। तो कंटेंट डीएम तक हमारा हो गया था। कंटेंट डीएम के बाद में नाम आता है ग्रीन ग्लास। ग्रीन ग्लास, इन सारी सर्विसेज का आपको क्या करना है भाई, नाम याद रखना है, डीपली आपको किसी प्रकार की जानकारी की कोई जरूरत नहीं है। आगे मैं बात करूं ग्रीन ग्लास के अलावा तो Dewey services, Dewey services, Dewey services और डेवी सर्विसेज की अगर बाद में बात करूं तो मैं world cat digital collection gateway, world cat, world cat digital, digital collection, collection gateway, world cat digital collection gateway, ये भी किसका उत्पाद है या किसकी सर्विस है दोस्तों, ये भी OCLC की सर्विस है। इसके अलावा world share licence manager, world share, world share licence, world share licence manager, ठीक है, ये भी किसका उत्पाद है, तो ये भी OCLC का उत्पाद है। नेक्स्ट सर्विस आती है आपकी दोस्तों world cat discovery service, world cat discovery service, World cat discovery service. अब वर्ल्ड कैट डिस्कवरी सर्विस के बारे में देखो थोड़ी सी जानकारी हम ले लेते हैं। तो ये क्या है दोस्तों, ये वर्ल्ड कैट डिस्कवरी सर्विस क्या है? ये ग्रंथ सूची खोज प्रणाली है, यानी कि ये बिब्लियोग्राफिक सर्च सर्विस है। क्या है? ग्रंथ सूची खोज प्रणाली है, ग्रंथ सूची सूची खोज प्रणाली है। देखो ग्रंथ सूची खोज प्रणाली है, किस प्रकार खोज प्रणाली है, जो कि क्या कार्य करती है, ग्रंथ सूची खोज प्रणाली है तो किस प्रकार ये कार्य करती है। तो दोस्तों ये दुनिया भर में पुस्तकालय संसाधनों को खोजने और प्राप्त करने में क्या करती है भाई, पाठकों को पाठकों की मदद करती है। क्या करती है? दुनिया भर के जो भी पुस्तकालय हैं, दुनिया भर के पुस्तकालयों से, दुनिया भर के पुस्तकालयों से ये क्या करती है भाई, दुनिया भर के पुस्तकालय से संसाधनों को खोजने और उनको प्राप्त करने में मदद करती है। कौन? आपकी वर्ल्ड कैट डिस्कवरी सर्विस। इसी के साथ दोस्तों और बात करेंगे इसी से रिलेटेड कि और कौन कौन सी सर्विसेज या फिर कौन कौन सी सेवाएं इसके द्वारा प्रदान की जाती है। तो यहाँ तक क्लियर है आपकी ग्रीन ग्लास हो गई, ग्रीन ग्लास के अलावा डेवी सर्विसेज हो गई, वर्ल्ड के डिजिटल कलेक्शन गेटवे हो गया, इसके अलावा वर्ल्ड शेयर लाइसेंस मैनेजर हो गया और world share world cat discovery service हो गई। ओके, इसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों इसके द्वारा जो भी रिसोर्स शेयरिंग सर्विसेज प्रदान की जाती है उन रिसोर्स शेयरिंग सर्विसेज के बारे में। तो रिसोर्स शेयरिंग सर्विसेज में सबसे पहला नाम आता है आपका टिपासा। सबसे पहला नाम किसका आता है भाई? टिपासा। टिपासा ये क्या है टिपासा? तो ये रिसोर्स शेयरिंग सर्विस है, संसाधन सहभागिता का ये क्या है, रूप है। ठीक है, टिपासा आपको नाम याद रखना है, किसके द्वारा प्रदान की जाने वाली सर्विस है, आपकी OCLC के द्वारा प्रदान की जाने वाली सर्विस है, वेरी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए टिपासा है क्या, तो दोस्तों टिपासा जो है ये है दुनिया की पहली, दुनिया की पहली क्लाउड आधारित इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस है। आपको पूछा जा सकता है कि दुनिया की पहली क्लाउड आधारित इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस किसके द्वारा शुरू की गई थी, तो वो की गई थी OCLC के द्वारा, और नाम पर्टिकुलर आपको पूछ लिया जाए तो टिपासा। ओके, तो ये क्या है, दुनिया की पहली, दुनिया की पहली, दुनिया की पहली या फिर विश्व की पहली, दुनिया की पहली क्लाउड आधारित, क्लाउड आधारित, क्लाउड आधारित इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस है।
लोन सर्विस है। ओके, तो दुनिया की सबसे पहली क्लाउड आधारित, यहां आपको ये वर्ड <coughs> ध्यान में रखना है कि दुनिया की पहली क्लाउड आधारित इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस कौन सी है आपकी, तो यह आपकी टिपासा है। इसके साथ में है दूसरी इसकी जो सर्विस है, रिसोर्स शेयरिंग सर्विस है, उसकी हम बात करेंगे। दूसरी सर्विस का नाम है world share inter library loan, world share inter library inter library loan, world share inter library loan. ये भी क्या है दोस्तों, यह भी OCLC के द्वारा प्रदान की जाने वाली रिसोर्स शेयरिंग सर्विस है। तो यहां से दो सर्विसेज आपको ध्यान में रखनी है, टिपासा और इसके अलावा world share inter library loan service. इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं इसकी कुछ एक डिस्कवरी सर्विस भी प्रदान की जाती है। उन डिस्कवरी सर्विसेज में सबसे पहला मैं नाम लूंगा first search, first search, first search. देखो ये कई बार एग्जाम्स में प्रश्न यहाँ से पूछा गया है, या फिर जो भी आप कोई टेस्ट सीरीज या फिर जो भी किसी भी प्रकार की आप क्विजेज देते हो, उन क्विजेज में कई बार प्रश्न आता है फर्स्ट सर्विस किसका उत्पाद है, फर्स्ट सर्विस किसकी डिस्कवरी सर्च सर्विस है, फर्स्ट सर्च जो है किसकी सेवा है। तो ऐसा प्रश्न कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो फर्स्ट सर्विस सर्च जो है दोस्तों वो ये OCLC के द्वारा प्रदान की जाने वाली क्या है, एक डिस्कवरी सर्विस है। OCLC के द्वारा प्रदान की जाने वाली डिस्कवरी सर्विस है। और इसका निर्माण जो है दोस्तों वो विश्वव्यापी यानी कि विश्व स्तर पर पुस्तकालय संग्रह को खोजने के लिए इसका निर्माण किया गया था। किस लिए किया गया था कि विश्व स्तर पर अलग अलग लाइब्रेरी से ये क्या कर सकता है आपका किसी भी पाठ्य सामग्री को ये खोजने में सक्षम है या फिर पाठ्य सामग्री को खोजने का ये कार्य कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों दूसरी इसकी डिस्कवरी सर्विस है, उसका नाम है world cat dot O R G, world cat dot O R G, world cat dot O R G. आपको पूछ लिया जाए कि world cat dot O R G क्या है, तो ये भी क्या है दोस्तों, यह भी इसकी एक डिस्कवरी या फिर इसकी सॉरी इसकी डिस्कवरी सर्विस है। किसकी, आपकी OCLC की। इसके साथ ही दोस्तों आपकी नेक्स्ट जो डिस्कवरी सर्विस है उसका नाम है दोस्तों क्वेश्चन पॉइंट, Question point, question point. अब देखिए क्वेश्चन पॉइंट के बारे में भी कई बार एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जाता है, या कई बार क्विजेज में या फिर टेस्ट सीरीज में ये प्रश्न पूछा गया है कि क्वेश्चन पॉइंट जो है वो किसका उत्पाद है या किसकी सेवा है। तो क्वेश्चन पॉइंट आपका OCLC की सर्विस है और उसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो शुरुआत सन 2002 में की गई, सन 2000 में की गई थी। ओके, सन 2000 में इसकी शुरुआत की गई थी। शुरुआत की हम बात कर रहे हैं तो इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई थी भाई? सन 2000 में इसकी शुरुआत की गई थी। शुरुआत करने में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी थी? तो सबसे पहले मैं बता देता हूं, इसमें दो संस्थाओं की महत्वपूर्ण भूमिका थी। पहला नाम आता है आपका OCLC और दूसरा नाम आता है LOC। OCLC और LOC दो नाम आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन पॉइंट किसके द्वारा निर्मित की जाने वाली सर्विस है या किसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है, तो OCLC plus LOC। LOC बोलते हैं लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के द्वारा। साथ ही दोस्तों यह एक वेब आधारित संदर्भ सेवा एक तरीके से क्या है ये क्वेश्चन पॉइंट क्या है, आपको पूछा जा सकता है कि क्वेश्चन पॉइंट क्या है, तो ये एक रेफरेंस सर्विस है, संदर्भ सेवा है। और संदर्भ सेवा भी दोस्तों किसके द्वारा शुरू की गई यह संदर्भ सेवा, तो यह है OCLC और LOC के द्वारा शुरू की गई थी। किस वर्ष शुरू की गई थी आपको पूछा जाए तो आपका जवाब क्या रहेगा दोस्तों, यहां से इसका जवाब रहेगा सन 2000 में इसकी शुरुआत की गई थी। साथ ही क्वेश्चन पॉइंट के बारे में और बात करूं तो यह क्या है दोस्तों, यह है एक वेब आधारित संदर्भ सेवा है। किस प्रकार की, मैं यहां नोट कर देता हूं इसको, वेब आधारित, वेब आधारित, वेब आधारित संदर्भ सेवा है, संदर्भ सेवा है, यानी कि ये क्या है, क्लाउड बेस्ड रेफरेंस सर्विस है। साथ ही दोस्तों आपको यहां से बता दूं, इसके माध्यम से हम चाहे दिन हो चाहे रात हो, 24 आवर 7 डेज हम क्या कर सकते हैं, यहां से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यह सर्विस हमारे लिए, यानी कि जो भी OCLC के मेंबर्स है उन मेंबर्स के लिए क्या है भाई, दिन और रात खुली हुई है, ओपन है उनके लिए, कभी भी वह किसी भी प्रकार का क्वेश्चन कर सकते हैं। वहां से आपको जवाब जो है वो किस माध्यम में मिलेगा, आपको वेब आधारित सर्विस रेफरेंस सर्विस है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में आपको वहां से क्या मिल जाएगा, जवाब मिल जाएगा। आप कभी भी इस सर्विस का लाभ उठा सकते हो। तो ये हमने कुछ बात की थी दोस्तों टिपासा के बारे में, वर्ल्ड के share inter library loan service के बारे में।
इसके साथ ही फर्स्ट सर्च के बारे में हमने बात की, फर्स्ट सर्च के बाद हमने बात की वर्ड के डॉट ओ आर जी के बारे में, और वर्ड के डॉट ओ आर जी के बाद हमने बात की यहाँ से क्वेश्चन पॉइंट के बारे में। तो ये थी दोस्तों OCLC से रिलेटेड महत्वपूर्ण बातें हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। साथ ही अगर आप इस वीडियो क्लास को यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाले समय में आपको नवीन कंटेंट जो है वो यूट्यूब के माध्यम से मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।